आपको बता दें कि अंबिकापुर की रहने वाली थी महिला और नवागर के वाड नमबर 2 का ये पूरा मामला है तो अंबिकापुर की महिला जहां पर महिला की हट्या के बाद उसे जलाने का मामला सामने आ रहा है वही आरोपी ने सरेंडर कर दिया है तदि snippyर आपको विच्षस कर सकती है約० की राज कुमार हमारे साथ जुर रहे हैं राजकुमार महिला के हट्टा के बाद उसे जलाया गया और आरोपी ने खुद सरेंडर कर दिया है क्या कुछ ये पूरा मामला है क्या कुछ जानकारी है आपके पाउट देखे ये बड़ी संगीन वारदात है जो नवागड के वारड़ दो डीपारा में घटी सुई है जलाया और ये साब तक्सूर में देखा जा सकता है कि किस तरह से युवाड ने संगीन वारदात पंजाम दिया और इसके बाद से आरोपी युवाड ने नवागड खाने में जाके सरेंडर किया है इसमें ये जानकारी आई है कि ये जो जितका महिला है अंभिकापूर सी रहने वाली है इसमें जो आरोपी युवाड है उसके भाई के साथ इस महिला का प्रेम प्रशंग रहा है जिसके बाद ये महिला लगातार दवगड आपकर घरपर आ गरकर ये दबाओ बनाती सी सादी को लेकर के इसी बात को लेकर के जो आरोफी यूवाथ है वो आक्रोसीत हो गया और उसके बाद से ये संगीन वारदास को अंजाम दिया है जी, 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 ने तमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया, तो तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं, ये हुदेव दारक घटना आपको बता रहे हैं, जानजगीर की जहां पर अंभीकापूर की एक महिला की हत्या करके से जलाने का मामला सामने आया है, और ज